नमस्कार दोस्तों, एक नई वीडियो के साथ MySimpleGuide चैनल पर आपका फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज की ये वीडियो उन लोगों के लिए है जो 18 साल के हो गए हैं या फिर होने वाले हैं। दोस्तों, वोटर आईडी आज की तारीख में ये डॉक्यूमेंट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये डॉक्यूमेंट न केवल वोट डालने में काम आता है, बल्कि कई जगहों पर आपके आइडेंटिटी प्रूफ में भी काम आता है। तो अगर आपका भी voter id card अभी तक नहीं बना है तो मैं आपको बता दूं कि इसे बनवाने के लिए आप ऑनलाइन बड़ी आसानी से अप्लाई कर सकते हैं। ऑनलाइन voter id card बनवाने के लिए आपको कुछ स्टेप्स फॉलो करने होंगे और डॉक्यूमेंट्स में आप केवल अपने aadhar card से ही अपना voter id card बनवा सकते हैं। तो वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। चलिए चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन पर और देखते हैं कि आप अपने voter id card को ऑनलाइन बनवाने के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं। उसके लिए सबसे पहले आपको इस वेबसाइट को ओपन करना है, www.voters.eci.gov.in। जैसे ही आप वेबसाइट को ओपन करेंगे, कुछ इस तरह से आपको स्क्रीन दिखाई देगी और आपको बहुत सारे फॉर्म्स दिखाई देंगे। यहाँ पर सबसे पहले लेफ्ट हैंड साइड में आप देखेंगे आपको फॉर्म 6 दिखाई देगा। फॉर्म 6 उन लोगों द्वारा भरा जाता है जो कि 18 साल के हो चुके हैं या फिर कुछ महीनों में 18 साल के होने वाले हैं। तो फॉर्म को फिलअप करने के लिए यहाँ पर आपको फॉर्म 6 पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे, अगली स्क्रीन पर आप देखेंगे आपको एक लॉगिन स्क्रीन दिखाई देगी। दोस्तों, पहली बार आपको यहाँ पर रजिस्ट्रेशन करना होगा। उसके लिए आपको यहाँ पर साइन अप पर क्लिक करना है, जहां पर आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है, ईमेल आईडी एंटर करनी है और कैप्चा कोड एंटर करने के बाद कंटिन्यू पर क्लिक करना है। और अपनी कुछ बेसिक डिटेल्स भरने के बाद और ओटीपी वेरिफिकेशन के बाद रजिस्ट्रेशन को कंप्लीट कर लेना है। वेबसाइट पर रजिस्ट्रेशन कंप्लीट करने के बाद आपको यहाँ पर अपनी लॉगिन डिटेल्स के साथ लॉगिन कर लेना है, यानी कि अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है, पासवर्ड एंटर करना है और कैप्चा कोड एंटर करने के बाद रिक्वेस्ट ओटीपी बटन पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर एंटर करना है और उसके बाद वेरीफाई एंड लॉगिन बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपका लॉगिन कंप्लीट हो जाएगा। यहाँ पर आपको दोबारा से होम पेज पर फॉर्म 6 पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आप देखेंगे आपको एक एप्लीकेशन फॉर्म खुल के आ जाएगा, जिसमें सबसे पहले आपको अपनी स्टेट यानी कि राज्य को और अपने डिस्ट्रिक्ट यानी कि जिले को चुनना है। उसके बाद नीचे अपने असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी को चुनना है। उसके बाद नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स फिलअप करनी है। यहाँ पर आपको अपने नाम को भरना है। यहाँ पर जैसे ही आप अपने नाम को इंग्लिश में भरते हैं, नीचे हिंदी में ऑटोमेटिकली आपका नाम आ जाता है। अपने नाम को एंटर करने के बाद नीचे अपने रीसेंट फोटोग्राफ को यहाँ पर अपलोड कर देना है। दोस्तों, फोटो अपलोड करने से पहले आपको इनकी इंस्ट्रक्शन को यहाँ पर पढ़ लेना है कि फोटो और फाइल का साइज क्या होना चाहिए।
उसके बाद नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको अपने किसी भी रिलेटिव की इंफॉर्मेशन यहाँ पर भरनी है। सबसे पहले आपको यहाँ पर रिलेशन को चुनना है, यानी कि जिसकी डिटेल्स आप भर रहे हैं वो आपका फादर है, मदर है, हस्बैंड है या वाइफ है या फिर लीगल गार्डियन है। उसके बाद नीचे उसके नाम को यहाँ पर भर देना है और उसके बाद नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अगले पेज पर आपको अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल्स को यहाँ पर भरना है। अपने मोबाइल नंबर को एंटर करना है। उसके बाद ईमेल आईडी को एंटर करना है और उसके बाद नीचे नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको अपने आधार की डिटेल्स यहाँ पर फिलअप करनी है। अपने आधार नंबर को यहाँ पर एंटर करना है। आधार नंबर एंटर करने के बाद नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद अपने जेंडर को यहाँ पर आपको चुनना है और नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको यहाँ पर अपनी डेट ऑफ बर्थ को चुन लेना है। दोस्तों यहाँ पर ध्यान रहे, जो भी डिटेल्स आप यहाँ पर भर रहे हैं वो डिटेल्स आपके सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट से मैच होना चाहिए। डेट ऑफ बर्थ को चुनने के बाद आपको नीचे उसके सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट को यहाँ पर अपलोड करना है, यानी कि अपने डेट ऑफ बर्थ प्रूफ को अपलोड करना है। सबसे पहले यहाँ पर document for proof of date of birth को चुनना है और नीचे लिस्ट में से अपने सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट के नाम को यहाँ पर चुन लेना है, यानी कि आधार कार्ड को चुन लेना है। और उसके बाद नीचे अपने आधार कार्ड की कॉपी को यहाँ पर अपलोड कर देना है। जो डॉक्यूमेंट आप अपलोड करेंगे उसका मैक्सिमम साइज दो एम बी का होना जरूरी है और फाइल का फॉर्मेट पीएनजी, जेपीईजी या फिर पीडीएफ हो सकता है। डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद आपको नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अगली स्क्रीन पर आपको अपने आधार कार्ड के अकॉर्डिंग अपने कंप्लीट एड्रेस को भरना है। अपने कंप्लीट एड्रेस को भरने के बाद नीचे document for proof of residence को चुन लेना है और यहाँ पर दोबारा से एड्रेस प्रूफ में भी आधार कार्ड को चुन लेना है और नीचे अपने आधार कार्ड की कॉपी को दोबारा से यहाँ पर अपलोड कर देना है और उसके बाद नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है। अगले पेज पर जो डिटेल्स आपको भरनी है वो एक डिसेबल्ड पर्सन के लिए है, यानी कि एक विकलांग व्यक्ति के लिए है और ये डिटेल्स ऑप्शनल होती है। अगर आप विकलांग हैं तो ये डिटेल्स आप फिलअप कर सकते हैं, अदरवाइज इसको ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। उसके बाद नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद आपको अपनी फैमिली में से किसी के भी voter id card की डिटेल्स यहाँ पर भरनी है, जैसे कि उस फैमिली मेंबर का नाम, उस फैमिली मेंबर का आपसे रिलेशन क्या है और उसका वोटर आईडी नंबर यानी कि ईपीआईसी नंबर क्या है। ये डिटेल्स आपको यहाँ पर फिलअप कर देनी है और नीचे नेक्स्ट पर क्लिक करना है। उसके बाद डिक्लेरेशन में नीचे अपने टाउन या फिर विलेज के नाम को भरना है, अपनी स्टेट को यहाँ पर चुन लेना है और उसके बाद अपने जिले को चुनना है। उसके बाद जो एड्रेस आपने यहाँ पर फिलअप किया है उस एड्रेस पर आप कब से रहते हैं उस महीने और साल को यहाँ पर भर देना है। नीचे प्लेस में दोबारा से अपने टाउन या विलेज को यहाँ पर भर देना है।
और उसके बाद नीचे नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको नीचे यहाँ पर कैप्चा कोड एंटर करना है और यहाँ पर सेंड ओटीपी पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पर नीचे एंटर करना है और नीचे प्रीव्यू एंड सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपके फॉर्म का पूरा का पूरा प्रीव्यू आपको दिखाया जाएगा, जहां पर आपको दोबारा से अपनी सारी डिटेल्स को एक बार और चेक कर लेना है। अगर आपकी कोई डिटेल्स गलत है तो आप इसे अभी एडिट भी कर सकते हैं और अगर आपकी सारी डिटेल्स सही है तो नीचे सबमिट बटन पर क्लिक कर देना है। उसके बाद कंफर्म करने के लिए दोबारा से यहाँ पर येस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप येस पर क्लिक करेंगे आपका voter ID application successfully submit कर दिया जाएगा और सबमिट होने के बाद आपको एक एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर भी दिया जाता है, जिसकी सहायता से आप अपने एप्लीकेशन का स्टेटस भी ट्रैक कर सकते हैं। एप्लीकेशन सबमिट होने के कुछ ही दिनों बाद आपका Voter ID आपके दिए गए एड्रेस पर पोस्ट से भेज दिया जाता है। एप्लीकेशन को ट्रैक करने के लिए आपको दोबारा से होम पेज पर जाना है और यहाँ पर ट्रैक एप्लीकेशन स्टेटस पर क्लिक करना है। उसके बाद अपने एप्लीकेशन रेफरेंस नंबर को यहाँ पर भरना है, अपनी स्टेट को यहाँ पर चुनना है और सर्च पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आपके एप्लीकेशन का स्टेटस आपके सामने आ जाएगा। अगर आपका Voter ID इशू हो चुका है तो आप अपने Voter ID को ऑनलाइन ही डाउनलोड कर सकते हैं। उसके लिए आपको होम पेज पर ई ई पी I C download पर क्लिक करना है, जहां पर आप अपने ई ई पी I C यानी कि Voter ID नंबर की सहायता से या फिर रेफरेंस नंबर की सहायता से अपने Voter ID को पीडीएफ फॉर्मेट में डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, इस तरीके से आप ऑनलाइन अपने Voter ID card को बड़ी आसानी से बनवा सकते हैं। वीडियो अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और अपने दोस्तों को जरूर भेजिएगा ताकि आपके दोस्त भी Voter ID card को ऑनलाइन बनवा सकें। अभी के लिए धन्यवाद। एक नई वीडियो के साथ फिर से मिलेंगे। All the best.